नमस्कार दोस्तों क्यासे हैं आप सब आसा करता हूं अच्छे होंगे मेरा नाम है सनोज कुमार उमंग स्टडी में आप सभी कैस्वागत आता है जी हाफ फ्रेंट्स इस्टूड़ी बात करने वाला है ग्रूप डी एन यू विकेंसी के बारे में तो क्या है जानकरी शारी ज संख्या में स्टूडेंट्स के लगातार हमरे पास सवाल आ रहे हैं किसा टेस्ट्बूक पास्ट प्रो का सिस्टम क्यों लाया गया तो आपकी जनकरी के लिए बता दिना चाहता हूं कि पहले टेस्ट्बूक पास में क्या होता था कोई भी एक पटिकुलर टेस्ट आप लिमिटेड बार दे सकते हैं दूसरा फीचर क्या कारण रहा जिसका कारण से टेस्ट्बूक पास्ट प्रो को लाए गया कि प्रिविएस यह पेपर जो टेस्ट होते हैं इसका भी आप लोग अनलिमिटेड टेस्ट लगा सकते हैं और इस बार के जो CGL के टॉपर है मोहित च द्धोका है तो वैसे स्टूडेंट कहते हैं पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें आप लोग तीन दिन का आपको बिल्कुल फ्री एक्सेस दिया रहा है पहले आप यूज करिए आपको लगता है कि टेस्ट बूक पास प्रो अच्छा है हमें टेस्ट बूक पास प्र रखें तो बहुत अच्छी बात है नहीं डाउलोड करके रखें तो पहले डाउलोड कर लिजेगा वीडियो को स्टार्ट करने के लिए फैंस हम लोग आ चुके हैं और सी एनियार की वेबसाइट पे नियार डॉट इन यहां पर देखेंगे रिकूट्मेंट फॉर लेवल पर भी डाल दिया तो यहां से आप लोग डाउलोड करके इसको रीड भी कर सकते हैं यह आपके सामने को पीडिया वोपन हो चुका है रेलवे भरती सेल पूरवत्तर रेलवे गोरकपूर ओके और यह सकेंड डिवी लिस्ट के जो से पहले दो जोन के तरफ से जारी करवाय जा चुका है एक आप लोग का विलासपूर है दूसरा आप लोग का भवनेश्वर है और भवनेश्वर में ही आप लोग का सबसे पहले फिजिकल भी स्टार्ट हुआ था जहां से हम लोगों आपनों ग्राउंड रिपोटिंग प्रवाइड करवाय था और जैसे से सकेंड लिस्ट का और भी बाकी जून्स का अपडेट आते जाएंगे तो हमारे चलनल पर आपको रेगुलर बेसिस पर अपडेट मिलते जाएंगे यह देख सकते हैं दीतिये प्रलेख सत्यापन है तो बुलाए गया भ्यरतियों की सूची तथा प्रलेख सत्यापन का का रिक्रम ल अगली जोब डेट आ रहे हैं यह नूटिस में हम लोग अपने टेलिग्राम पर डाल दिया है डिविजनल रेलवे मैनेजर जबलपूर के तरफ से आ रही है प्रिया भ्यरति यहां पर देखे कुछ इंस्ट्रक्शन दिये गए एक मिनट रूख जाहिए आपको जबलपूर पस्षिम मधरेल में गृूबड़ी लेवल वन अररसी 1-27 के पाद पर न्यूखती है तू सौट लिस्ट क्या गया है यानने कि इस लिस्ट में जितने भी स्टूइंट्स का राल नमर दिया गया इन सभी स्टूइंट्स को जो से की सौट लिस्ट क्या गया है यहाँ अपर कम्यूनिटी रॉल नंबर नाम फादर नेम उसकी बाद यहां पर देखेंगे तो डेट ऑप बर्थ भी यहां पर मिंसन है ओके और भी कुछ अब यहां पर प्रजेंट इस अफिसल एपसाइट पर यहां पर आप लोग वाले सक्षन में जाएंगे तो यहां पर आपको अपडेट दिखेंगा देख सकते हैं यहां पर अपको पूर अपडेट दिख जाएगा इसका हैडलाइन आप लोगों का अड़िज्मेंट नंबर 01 इस लिंग पर जैसे क्लिक करेंगा आपके सामने इस तरीके के पीडिएफ ओपेन होगा इस पीडिएफ को हम लोगों आपने टेलिग्राम पर भी डाल दिया तो आप चाहिए से यहां से भी डाउनलोड करके देख सकते हैं आई हम लोग कुछ बेसिक डिटेल्स देख लेते फॉर्म को अच्छे से भरना उस पर्टिकुलर एक्जाम का आधे एक्जाम पास करने के बराबर होता है ओके यह देख सकते हैं डेडिकेटेट फ्रेट कोरिडर कोरपरेशन ऑफ इंडिया इंटरप्राइज तो इस ट्राटिंग में डीफ सेल के बारे में बताया गया तो ज अप्लाइन वाले पोटल पर रिडारेट कर दिये जाएंगे अभी देखे हम लोग यहां पर क्लिक किया है तो इसीदा हम लोग को रिडारेट कर दिया गया है cdn.dgalm.com ठीक है यहां पर देखिए आप लोगों का सारा है तो रीड डिटेल अड़िजमेंट क्लिक हैर तो ड सामके चार बजे लास्ट डेट है उनीस जून दो अर्ताइस तो कोई भी स्टुडेंट का इंतियार विर्कुल भी नहीं करेंगे यहां पर आप सब इस्टुएंट को एक नंबर दिया गया है आपको किसी प्रकार को कोई भी साहिता चाहिए है इस नंबर में फोन करके आप करने जाए आपको पोस्ट का नाम मांआ जाए का फिर पोस्ट गोस्ट फूल नेम सुबाइल क्प चंपूं करने के बाद भ被 captivity करेंगे इस तरह से आप लोग आगे यह किरिया को फालो करिएगा आई इसके और भी कुछ डिटेल को देख लेते हैं कि लास्टेट खतम होने के बावजुद भी आप लोगों को करेक्शन का एक विंडो दिया गया है जो कि आप लोग कर सकते हैं 26 जून 2020 से लेकर के 30 जून 2020 सका Ini के बात करते हैं So The 30 है उसके बाद आपको समय बहुत लास्ट और जो के आप लोगiamo scheint Wkelt जुलाइब और अगस्त में इसका एक्जाम सेडियूल कर दिया गया है तो इसका एक्जाम रिव्यू मंग स्टड्यू को कवर करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए अब हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आगे और भी कुछ डिटेल्स देखते हैं यहां पे देखिए कौन कौन से पोस्ट की वेकेंसी आई है उसके वेहरम यहां जनकरी दिया गया है डिटेल आफ पोस्ट एंड एसेंसियल क्वालिफिकेशन तो जो भी स्टुडेंट एलिजिवल होंगे आप जरूर जरूर अपलाई करिएगा फस्ट बात करते हैं एक्जेकुटिव सिविल क यह लास्ट आप लोगों का ठीक है उसके नीचे कुछ और भी इंस्ट्रक्शन था है टोटल पीडिएप की बात करते हैं तो यह आप लोगों का 49 पेज का पीडिएप है और भी कुछ basic important details दिख लेते हैं हम लोग एक एज लिमिट को लेकर का अक्सर स्टुडेंट के सवाल सबसे बड़ा सवाल रहा है वह यह आ रहा है किसर जो government of India के इंटरफ्राइज है अब तो वहां भी वेकंसी आ गई है तो आकि रेल्वे में वेकंसी क्यूं नहीं आ रही है देखे फ्रेंट इसका सबका सवाल का जवाब आप ही के पास है क्योंकि अभी students ही united नहीं है railway में नहीं भरती को ले करके देखे हम लोग लगतार प्रयास रहत है जो भी मंतरी जी tweet करते हैं इनको tag करके हम लोग कुछ न कुछ जवाब देने कावश से प्रयास करते है इसके यहाँ पर वो देखे मतलब की reaction की देखे तो 12 retweets है और 15 like है तो क्या इतने ही students है जो कि railway में नहीं भरती चाहते हैं आपका वगशार ऐसा तो बिलकुल भी नहीं है रेलवे में तो हजारों नहीं लाखों नहीं बलकि करोडों के करोड़ अप्लिकेंट्स हैं तो यही रीजान है फ्रेंड क्योंकि आपको पता होगा हम लोगों ने दिसंबर में, जैनवरी में, फैरवरी में फिर एपलेर में Twitter campaign किया लिए कोई भी Twitter campaign 50 लाख एक करोड़ तो छोड़िये 10-20 लाख tweets तक भी नहीं पहुँच पाया तो यह सबसे बड़ा कारण है कि रेलवे भी students की unity को चेक करती है आप लोग याद करिये पहले हम लोग जितनी भी लडाईय लडा करते थे NTPC और GroupD के students के लिए तो आप लोग बताईये कब करोड़ों की संख्याम आप लोग ट्वीट कर पायेंगे क्योंकि आप लोग का मई जून जुलाई किसी परगार कोई Twitter campaign बिल्कुल भी नहीं है आप तब इस्टुडेंट्स को भी समय दिया गया है Twitter campaign जो होगा वो बहुत बड़े सरका होगा और वो आप लोग का अगस्त में होगा तो मुझे उमीद ही नहीं बलकि पूर्ण विश्वास है कि अगस्त में लाखों नहीं बलकि करोड़ों की संख्यामें स्टुडेंट्स आगे आएंगे और रेलवे में नई भरती के जो मांग है वो नए सीरे से रखेंगे और रेलवे में नई भरती जारी होगी इसमें कोई दोराय वाली बात नहीं है तो हमारा ये वीडियो आपको कैसा लागा कमेंट करके जड़ो बताएगा तब तक के लिए जय हिन जय भारत